Hello friends, welcome to the point solution. कैसे हो आप सब? तो रेलवे dfccil की तरफ से 2023 की जो रिक्रूटमेंट है, इसमें हमारी एक प्रैक्टिस सीरीज चल रही थी, जिसमें आज हमारा ये चौथा क्लास है। अब तक हम लोग तीन क्लास ऑलरेडी डन कर चुके हैं और यहाँ पे हम लोग history of Indian railway को कवर कर रहे थे, जो कि आपको सीबीटी फर्स्ट में दस नंबर का पूछा जाएगा, जो कि अब की बार सीबीटी फर्स्ट एंड सेकेंड होने हैं। तो जिसमें सेकेंड आपका एग्जीक्यूटिव ऑपरेशन एंड बीडी वालों के लिए है केवल, तो उसमें आपसे 24 नंबर का पूछा जाएगा। बट यहाँ पे ये जो आपका सब्जेक्ट है ये सभी ब्रांच के लिए कॉमन है सीबीटी फर्स्ट में, जो कि टोटल non-technical है, राइट। तो चलिए फिर मूव करते हैं हम लोग सीधे क्वेश्चंस की तरफ, जो history of Indian railway से है। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है, स्वचालित सिग्नल प्रणाली किस रेलवे क्षेत्र में शुरू हुई? तो जो स्वचालित that means automatic signal system है, वो सबसे पहले किस रेलवे जोन में स्टार्ट हुई? ऑप्शंस आपके सामने है, उत्तर रेलवे, पूर्वी रेलवे, पश्चिम रेलवे या फिर मध्य रेलवे। तो जो करेक्ट आंसर है आपका, ऑटोमेटिक सिग्नल सिस्टम आपका स्टार्ट हुआ था Madhya railway, that means fourth option यहाँ पे करेक्ट है, सेंट्रल रेलवे। और ये सेंट्रल रेलवे के नागपुर डिवीजन में स्टार्ट हुआ था सबसे पहले, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है कब स्टार्ट हुआ था, तो ये आपका मार्च 2020, ठीक है, मार्च 2020 में अगर हम बात करें तो ये स्टार्ट हुआ था नागपुर डिवीजन में सेंट्रल रेलवे के। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर आपका है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस में, ठीक है। सी एस एम टी इसका कोड है, ये मुंबई में है, ठीक है। तो ये आपका मुंबई में है। और अगर हम बात करें तो ये जो छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस है, इससे पहले इसका नाम था C S T, Chhatrapati Shivaji terminus, ये उन्नीस सौ छियानवे में नाम दिया गया। इससे भी पहले इसका नाम क्या था? विक्टोरिया टर्मिनस, ठीक है, जो ब्रिटिश की, ब्रिटेन की महारानी थी विक्टोरिया, क्वीन विक्टोरिया, उनके गोल्डन जुबली सेरेमनी पर ये बन करके पूरा हुआ था, ठीक है, जो ये टर्मिनस था, तो उन्हीं के नाम पर विक्टोरिया टर्मिनस रखा गया, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे उन्नीस सौ छियानवे में इसको छत्रपति शिवाजी के नाम पे छत्रपति शिवाजी टर्मिनस नाम रख दिया गया। बट ये अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि वो एक महान सम्राट थे, तो उसी को ऐड करने के लिए यहाँ पे एस और टी के बीच में एम लगा दिया गया। तो अब जा करके ये छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस नाम से मुंबई में है, जो कि हेडक्वार्टर है आपका सेंट्रल रेलवे का, राइट। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, R V N L, R V N L Bharat सरकार की स्वामित्व वाली सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई है। आर वी एन एल का विस्तृत रूप क्या है? तो यहाँ पे केवल हमसे फुल फॉर्म पूछा जा रहा है कि जो आर वी एन एल है उसका फुल फॉर्म क्या है। और ये हंड्रेड परसेंट स्वामित्व वाली जो Indian railway है उसकी एक यूनिट है, राइट। तो इसका जो फुल फॉर्म है रेल विकास निगम लिमिटेड, ठीक है। सो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है, रेल विकास निगम लिमिटेड। अगर हम बात करें यहाँ पे तो रेल विकास जो निगम लिमिटेड है भारतीय रेलवे की इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है, जो रेलवे से जुड़े प्रोजेक्ट्स पर काम करती है। कंपनी ने रूस की कंपनी के साथ मिलकर 200 वंदे भारत ट्रेन बनाने का, बनाने के लिए बोली भी लगाई है। तो ये भी आपको याद रखना है कि ये जो रेल विकास निगम लिमिटेड है उसी ने 200 वंदे भारत ट्रेन बनाने के लिए रूस की एक कंपनी के साथ मिलकर उसको बनाने के लिए एक बोली लगाई है और सीमेंस के साथ मिलकर कंपनी ने मुंबई मेट्रो के लिए भी बोली लगाई है। रेल विकास निगम लिमिटेड दूसरे देशों में भी रेल प्रोजेक्ट्स के लिए बोली लगा रही है। बहरहाल जानकारों की माने तो रेल विकास निगम लिमिटेड जिस तरह विस्तार योजना पर काम कर रही है शेयर में और ऊपर जाने की क्षमता है इसकी, ठीक है। इसी वजह से अगर हमको यहाँ पे कुछ डाटा बताएं इससे रिलेटेड इंटरेस्टिंग डाटा, तो आपको जानकर हैरानी होगी कि केवल दो महीने पहले एक मार्च 2023 को रेल विकास निगम लिमिटेड का स्टॉक अट्ठावन रुपये पर क्लोज हुआ था, जो 8 मई 2023 को बढ़कर एक सौ चौवालीस रुपये के लेवल तक जा पहुंचा। यानी केवल दो महीने में आर वी एन एल के शेयर ने निवेशकों को एक सौ उनचास फीसदी का रिटर्न दिया, ठीक है। और अगर हम बात करें साल दर साल तो 2022 की अगर हम बात करें, ठीक है, 2022 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे इसने दो सौ फीसदी, दो सौ, जैसे यहाँ पे एक सौ उनचास फीसदी पिछले दो महीने का यहाँ पे है, तो दो सौ फीसदी इसने रिटर्न दिया था, ठीक है, 2022 में। इसी वजह से यहाँ पे ये जो आपका आर वी एन एल है, इसको पहले ये क्या थी, मिनी रत्ना थी, ठीक है, ये पहले मिनी रत्ना कंपनी थी, बट मिनी रत्ना की फर्स्ट स्टेटस कंपनी थी। बट इसमें क्या होता है कि जो भी कंपनी हंड्रेड में सिक्सटी प्लस स्कोर कर लेती है उसको नवरत्न का दर्जा दे दिया जाता है, जिसमें कि ये इस लिमिट को क्रॉस कर गई और इसको भी अब नवरत्ना कंपनी का दर्जा दे दिया गया है, ठीक है। तो ये जो आपका रेल विकास निगम लिमिटेड है, इसको भी अब नवरत्ना कंपनी का दर्जा दे दिया गया अगस्त, अगस्त 2022 में। तो ये एक इंपॉर्टेंट डाटा है, आपको याद रखना चाहिए। ये अगस्त 2022 में अब इसको नवरत्ना कंपनी बना दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। रेलवे ने मध्य प्रदेश के जबलपुर, नरसिंहपुर और भोपाल रेलवे स्टेशनों पर तीन स्वचालित लाइटिंग सिस्टम लगाए गए हैं। ये किस रेलवे जोन के अंतर्गत आते हैं, ये आपसे पूछ रहा है। तो यहाँ पे इस बार लाइटिंग सिस्टम की बात कर रही है, सिग्नल्स की बात नहीं कर रही है, यहाँ पे लाइटिंग सिस्टम की बात कर रहा है, ठीक है, ऑटोमेटिक लाइटिंग सिस्टम। तो ये किस रेलवे जोन के अंतर्गत आते हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो मध्य रेलवे, पश्चिमी रेलवे, पश्चिम मध्य रेलवे या फिर उत्तर रेलवे। तो जो करेक्ट आंसर है आपका, ये आपका पश्चिम मध्य रेलवे के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे अगर हम बात करें तो आप मैप में भी थोड़ा देखा करिए, ठीक है। मैंने आपको जैसा कि बताया है कि जितने जोन है आपको मैप के थ्रू याद रहने चाहिए। जैसे यहाँ पे जबलपुर की बात कर रहा है, नरसिंहपुर और भोपाल, तो ऑब्वियसली ये मध्य प्रदेश साइड की बात कर रहा है, ठीक है, मध्य प्रदेश साइड की। और आप जानते हो कि ये अगर आपका नॉर्थ, साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट है, तो आपका इधर गुजरात, ठीक है, पड़ेगा। उसके पहले यहाँ पे मध्य प्रदेश पड़ेगा बीच में, ठीक है, और यहाँ पे मुंबई है। तो सेंट्रल का तो जो सेंट्रल रेलवे है वो तो मुंबई में है, बट जो पश्चिमी रेलवे का आप देखोगे हालांकि वो भी मुंबई में है, बट ये भी आपका पश्चिम मध्य की बात कर रहा है, ठीक है, सेंटर की बात कर रहा है, थोड़ा पश्चिम में है लेकिन सेंटर में है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें जबलपुर कहाँ पे पड़ता है और भोपाल कहाँ पड़ता है, तो ये सब एमपी हैं। तो मध्य प्रदेश थोड़ा सा सेंटर में पड़ता है, ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे पश्चिम साइड में, तो इससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते थे, तो ऐसे भी आप आंसर निकाल सकते थे। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन पश्चिम मध्य रेलवे आपका क्या है, करेक्ट आंसर है। और अगर हम बात करें यहाँ पे रेलवे ने ये automatic lighting system Madhya Pradesh के जबलपुर, नरसिंहपुर और भोपाल रेलवे स्टेशनों पर लगाए हैं, जो पश्चिम मध्य रेलवे जोन के अंतर्गत आते हैं। पश्चिम मध्य रेलवे की मुख्य जनसंपर्क अधिकारी प्रियंका दीक्षित ने बताया कि रेलवे स्टेशनों पर ऑटोमेटिक लाइटिंग सिस्टम ट्रेनों के आगमन और प्रस्थान के साथ इन स्टेशनों पर रोशनी को नियंत्रित कर रहा है। क्या है इसके बारे में कि जैसे ही ट्रेन रेलवे स्टेशन पर पहुंचेगी, प्लेटफॉर्म की लाइट हंड्रेड फीसदी मतलब हंड्रेड परसेंट क्षमता पर अपने आप जल उठेगी और ट्रेन के छूटते ही स्टेशनों की पचास फीसदी लाइट बंद हो जाएगी। इससे भोपाल और जबलपुर जैसे बड़े स्टेशनों पर रोजाना सौ यूनिट से ज़्यादा बिजली की बचत हो रही है, ठीक है, जिससे पैसे की बचत होगी। तो ये आपका लाइटिंग सिस्टम इस तरीके से लगाया गया है। पश्चिम मध्य रेलवे आपको याद रखना है, वेस्ट सेंट्रल रेलवे, ठीक है, वेस्ट सेंट्रल रेलवे, और ये कहाँ पर, तो मध्य प्रदेश के जबलपुर, नरसिंहपुर और भोपाल रेलवे स्टेशनों पर लगाए गए हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे उससे पहले कुछ और जानकारियाँ हैं, इसको आप पढ़ सकते हो, ठीक है। आ, हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे हमारा फोर्थ नंबर का, निम्नलिखित में से भारतीय रेलवे के किस विभाग में रेलवे कोड नियम है? तो यहाँ पे रेलवे कोड नियम की बात हो रही है, तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन हो गया। यहाँ पे आ, किस भारतीय रेलवे के किस विभाग में रेलवे कोड नियम है? लेखा विभाग, यातायात विभाग, स्टोर विभाग या फिर सभी। तो यहाँ पे देखिए, अगर यातायात विभाग की बात करें तो ये तो आपको पता ही है, कितने भी ट्रैवल डिपार्टमेंट हैं, चाहे वो ट्रेन ही क्यों ना हो, ठीक है, ट्रेन हो गया आपका, और जितने स्टेशन हो गए, ठीक है, स्टेशन हो गए, और जितने जोन हो गए, ठीक है, जोन, इन सबका एक कोई कोड है, जैसे कि आपका सेंट्रल रेलवे सी आर, ठीक है, नॉर्दर्न रेलवे एन आर, ऐसे स्टेशन के भी कोड हैं, ठीक है, तो और ट्रेन के भी कोड हैं। तो हर एक यहाँ पे आप देखोगे ट्रैवल डिपार्टमेंट में तो सबके अपने अपने कोड होते हैं, चाहे वो स्टेशन हो, जोन हो या फिर ट्रेन हो। तो इसी तरीके से जो लेखा विभाग है इसका भी एक कोड होता है। तो यहाँ पे एक्चुअली रेलवे डिपार्टमेंट में जितने भी डिपार्टमेंट है, ठीक है, रेलवे में जितने भी डिपार्टमेंट है, हर एक डिपार्टमेंट किसी न किसी कोड पे काम करता है, ठीक है, उनका एक अपना कोड होता है। तो यहाँ पे ऊपर के सभी जो हैं वो करेक्ट हैं, हर एक डिपार्टमेंट का एक अपना कोड होता है। तो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भारतीय रेलवे के हर एक विभाग, चाहे वो लेखा विभाग हो, यातायात विभाग हो, स्टोर विभाग हो, उसमें रेलवे कोड नियम है, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। डैश कोच स्टेनलेस स्टील से बने होते हैं और अंदरूनी हिस्से एल्यूमिनियम से बने होते हैं, जो पारंपरिक रेक की तुलना में उन्हें हल्का बनाते हैं। तो कौन से ऐसे कोच होते हैं जो स्टेनलेस स्टील से बने होते हैं और उसके अंदरूनी हिस्से एल्यूमिनियम से बने होते हैं? I C F, L H B, passenger chair car या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो जो एल एच बी कोचेज होते हैं, ठीक है, एल एच बी कोचेज वो आपके स्टेनलेस स्टील से बने होते हैं, जिनके अंदरूनी हिस्से एल्यूमिनियम से बने होते हैं, ठीक है, एल एच बी कोचेज। और यहीं वहीं पे जो आई सी एफ यहाँ पे है, ये थोड़े पुराने टाइप का कोच है, अब ज़्यादातर इसका चलन नहीं है, ठीक है। ये आपके माइल्ड स्टील से बने होते थे, ठीक है, माइल्ड स्टील से बने होते थे, जिसकी वजह से ये थोड़ा भारी होते थे इसके कंपेरिजन में, एल एच बी के कंपेरिजन में। वहीं अगर हम बात करें यहाँ पे तो आप देख सकते हो ये आपका एल एच बी कोच है, ठीक है, जो थोड़ा रेड कलर की आपको दिखती होंगी, अब ज़्यादातर यही चलती हैं। तो ये एल एच बी कोचेस हैं। लिंक हाफमैन बुश कोच भारतीय रेलवे का एक यात्री कोच है, जिसे जर्मनी के लिंक लिंक हाफमैन बुश द्वारा विकसित किया गया था, ठीक है। ये जर्मन कंपनी इसको बनाती थी और कपूरथला में सबसे पहले रेल कोच फैक्ट्री जो कपूरथला है उसने उसकी सहायता से, जर्मन कंपनी की सहायता से इसको बनाया था, ठीक है। पहले वहीं से इसका आयात होता था और 2000 से ये चलन में है, ठीक है। 2000 से एलएचबी कोचेज आने लगी भारत में, जो कि ब्रॉड गेज पर चलती हैं और ज़्यादातर ये सेफ्टी पर्पज से लाया गया, क्योंकि जो आईसीएफ कोचेज हैं, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे ICF coaches integral coach factory के नाम पे ही है, जो कंपनी है उसी के नाम पे ये कोच बनती है। और ये थोड़ा पहले की कोच है, ठीक है, जिसका उपयोग, जिसको डिज़ाइन किया गया था 1950 में, और ये आपकी स्विट्ज़रलैंड की कंपनी के साथ जो यहाँ पे जो आपका इंटीग्रल कोच फैक्ट्री है पेरम्बूर चेन्नई में, वो स्विट्ज़रलैंड की कंपनी के सहयोग से इसको निर्मित करता है। और वहीं अगर हम बात करें तो 2018 में इसको अंतिम बार इसको हरी झंडी दिखाई गई थी, उसके बाद इसको बंद कर दिया गया। और यहाँ पे आईसीएफ जो कोच है उसको तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने हरी झंडी दिखाई थी, ठीक है, 2 अक्टूबर 1955 को। और अगर हम बात करें, जो मैं सेफ्टी की बात कर रहा हूँ, अभी आपने देखा कि बहुत एक दर्दनाक हादसा हुआ कोरोमंडल एक्सप्रेस में, जस्ट एक दिन पहले ही आपने देखा है, काफ़ी 280 या 300 के करीब लोग इसमें मर चुके हैं, ठीक है, आ, उनकी जानें जा चुकी हैं। तो सेफ्टी पर्पज़ की मैं बात इसलिए कर रहा था क्योंकि पहले जो आईसीएफ कोचेज आते थे, ठीक है, इसमें हुक कपलिंग होती थी। अब हुक कपलिंग होती थी तो क्या होता था कि जो डिब्बे होते थे इसके, ठीक है, अब अगर इनमें टक्कर होता है, ठीक है, जिनमें इनमें अगर ज़ोरदार टक्कर होता है तो जो पीछे की जो बोगियाँ होती थी इन सब में हुक कपलिंग होती थी। अब हुक कपलिंग थोड़ा लूज़ होता था, लूज़ कहने का मतलब एलएचबी के कंपेरिजन में बात कर रहा हूँ। अब ये क्या होता था कि जो डिब्बे होते थे या तो इधर उधर ये डिब्बे हो जाते थे या फिर एक के ऊपर एक, आपने देखा होगा जो पहले रेल हादसा हुआ है इससे पहले, एक के ऊपर बोगियाँ चढ़ जाती थी, ठीक है, एक के ऊपर एक ऐसे चढ़ जाती हैं या फिर बहुत ज़्यादा इसमें नुकसान होता है, ठीक है, जो हुक कपलिंग लगी होती थी। बट यहाँ पे जो एलएचबी कोचेज हैं इसमें सीबीसी कपलिंग लगी होती है, ठीक है, सीबीसी कपलिंग लगी होती है जिसको हम लोग सेंटर बफर कपलिंग बोलते हैं, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि मैं यहाँ पे फिगर तो नहीं दिखा पाया हूँ बट मैं दिखा दूंगा। वो क्या होता है कि अब इससे क्या होगा कि जो पटरियाँ हैं उस पर जो, जो रेलवे ट्रैक है उस पर जो इसके डिब्बे हैं, ठीक है, इस कपलिंग की वजह से एक के ऊपर एक नहीं चढ़ेंगे, टक्कर होगा तो भले ही वो डीरेल हो जाए, वो हो सकता है। मतलब आईसीएफ के कंपेरिजन में, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री के जो कोचेज हैं इसके कंपेरिजन में इसमें थोड़ा कम नुकसान होगा। हालांकि आपने अभी देखा कि जो कोरोमंडल एक्सप्रेस है उसमें एलएचबी कोचेज ही यूज हो रहे थे, फिर भी आप देख सकते हो कि चाहे आप कोई भी कोच यूज कर लो, टक्कर अगर ज़ोरदार होगा तो पटरियाँ मतलब पट, डीरेल होने का कोई चांस ही नहीं है। यहाँ वहाँ पे भी आप देख रहे हो कि जो डिब्बे हैं एक दूसरे के ऊपर तक चढ़ गई हैं, काफ़ी दूर दूर वो छितर बितर हो गए हैं, ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है, भले ही एलएचबी कोच यूज हो रहा था। बट मेरे बताने का यही मेन मुद्दा था कि एलएचबी कोचेज़ को आईसीएफ से इसीलिए रिमूव किया गया कि काफ़ी सारे इसके फ़ायदे थे, ठीक है। मतलब इसमें इस सब में क्या होता है कि आ, लास्ट में एक आपका डायनेमो लगाया जाता है, जनरेटर सेट किया जाता है जो हर एक कोच को सप्लाई प्रोवाइड करता है। लेकिन ये जो आईसीएफ कोचेज होती थी इसमें क्या है कि हर एक डिब्बे में लगाया जाता था, ठीक है। तो यही सब क्या था, थोड़ा फ़ायदा था, थोड़ा नुकसान था, बट यहाँ पे एलएचबी कोचेज हर मामले में थोड़ा सही है, ठीक है। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि भारतीय रेलवे की राष्ट्रीय अकादमी एनआईआर के वर्तमान उप महानिदेशक कौन है? तो जो भारतीय रेलवे के राष्ट्रीय अकादमी एन ए I R, ठीक है, इसके वर्तमान में उप महानिदेशक पूछ रहा है कि कौन है, तो national academy of Indian railway, इसके जो उप महानिदेशक हैं सुनीत शर्मा, मनोज जोशी, राकेश राजपुरोहित या फिर आलोक कंसालू। तो जो करेक्ट आंसर है आपका राकेश राजपुरोहित, ठीक है। यहाँ पे मैंने महानिदेशक क्यों नहीं पूछा, क्योंकि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे इसके वेबसाइट से देखा था, तो जो महानिदेशक का है मतलब डायरेक्टर जनरल का जो पोस्ट है वो वैकेंट है अभी, और जो यहाँ पे डिप्टी डायरेक्टर जनरल है उप महानिदेशक, वो यहाँ पे आपके राकेश राजपुरोहित हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो राकेश राजपुरोहित है वो आंसर करेक्ट हो जाएगा, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे का प्रबंधन कौन सा रेलवे जोन संभालता है? तो दार्जिलिंग रेलवे, जिसको टॉय ट्रेन के नाम से भी जाना जाता है, मैंने आपको पहले ही बताया, और इसको, इसका जो प्रबंधन है, इसका जो रख रखाव है, देख रेख है, वो किसके आ, अंडर में होता है? तो जो पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे, ठीक है, तो जो नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर रेलवे है, ठीक है, फ्रंटियर रेलवे, उसके अंडर में, आ, उसके रख रखाव, उसके देख रेख में ये जो आपका दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे है वो चलता है, ठीक है। तो यहाँ पे पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसको एक्चुअली क्या है कि अट्ठारह सौ इक्यासी में, ठीक है, यहाँ पे डाटा आप लोग याद रखिएगा, अट्ठारह सौ इक्यासी में जो पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे ने है इसको चालू किया था, दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे को। अगला जो हमारा क्वेश्चन है कि भारत में पहली शताब्दी रेल किस वर्ष शुरू की गई थी? तो भारत में जो पहली शताब्दी रेल किस वर्ष में शुरू की गई थी, छियासी, सत्तासी, अट्ठासी या फिर नवासी में? तो ये उन्नीस सौ अट्ठासी में स्टार्ट हुई थी। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। अगर हम बात करें यहाँ पे शताब्दी एक्सप्रेस जो रेलगाड़ियाँ हैं, ये तेज चलने वाली सवारी गाड़ियों की एक श्रृंखला है जिसका परिचालन भारतीय रेल करती है, जो भारत के बड़े महत्वपूर्ण एवं व्यावसायिक शहरों को आपस में जोड़ती है। शताब्दी एक्सप्रेस का परिचालन दिन के समय होता है एवं ये अपने मूल स्थान एवं गंतव्य की यात्रा एक दिन में पूरी कर लेती हैं, ठीक है। थोड़ा तेज चलती हैं ये। आ, इसी का उत्तराधिकारी जो टी एट्टीन है, आ, जो सता, वंदे भारत एक्सप्रेस है, उसको माना जाता है, ठीक है। पहले ये तेज चलती थी लेकिन अब वंदे भारत ने उसका जगह ले लिया है। यह भारत में उन्नीस सौ अट्ठासी में शुरू की गई थी। उस समय इस ट्रेन को एक बड़ी उपलब्धि माना जाता था। इसको समाज का एक वर्ग के द्वारा भारी आलोचना का शिकार भी होना पड़ा था। उनके मुताबिक भारत जैसे एक गरीब देश में इन विलासितापूर्ण गाड़ियों की कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन समय बीतने के साथ साथ इस ट्रेन का स्तर विलासिता और गति के विश्व मानकों के हिसाब से काफ़ी नीचे तक गिर गया है। शताब्दी देखिए दो स्टेशनों के बीच सबसे तेज़ गति से अपना सफ़र तय करती थी, ठीक है, करती है नहीं करती थी, और मार्ग में इसके स्टेशनों की संख्या भी बहुत कम होती थी। ये पूरी तरह से वातानुकूलित और भारतीय रेल डिब्बों की तुलना में इनका स्तर बहुत अधिक होता है। शताब्दी एक्सप्रेस में यात्रियों को नाश्ता, भोजन, कॉफ़ी, चाय, फलों का रस आदि परोसा जाता है। साथ ही एक लीटर पानी की बोतल भी दी जाती है, जो रेलवे के स्वामित्व वाली सहायक रेलवे नीर प्रदान करता है, ठीक है। रेल नीर, जो रेल नीर है वो इनको एक लीटर मतलब पानी भी देता है। तो ये कुछ इसके बारे में रहा, ठीक है, जो आपको जानना चाहिए। बढ़ जाते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन हमारा, भारतीय रेलवे के अनुसार रेल के घिसने की अनुमेय सीमा डैश है। तो भारतीय रेलवे के अनुसार अगर हम बात करें तो जो रेलवे के घिसने की अनुमेय सीमा है, आ, मतलब कि जो वियर करने का जो यहाँ पे लिमिट है वो कितना है, two percent, five percent, ten percent या फिर फिफ्टीन परसेंट। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो करेक्ट आंसर है आपका फाइव परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव परसेंट अगर हम बात करें permissible limit of rail wear, ठीक है, अगर हम यहाँ पे बात करें permissible limit of rail wear, तो ये आपका कितना होना चाहिए, फाइव परसेंट। अगर वहीं पे अगर हम बात करें यहाँ पे कि भारत में रेल के घिसने की जो निर्धारित अनुमेय सीमा रेल के मूल भार के फाइव परसेंट होता है, ठीक है। रेल के घिसने को प्रायोगिक रूप से वास्तविक रूप से घिसी हुई रेल को तौल कर या रेल की सटीक प्रोफाइल का आरेख बनाकर निर्धारित किया जा सकता है। यहाँ पे एक महत्वपूर्ण जो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जिन रेलों ने अपने मूल वजन का दस परसेंट से अधिक खो दिया है उन्हें किसी भी परिस्थिति में ट्रैक पर उपयोग में नहीं लिया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए, जिससे भारी रेल हादसा हो सकता है, ठीक है। तो दस परसेंट से अधिक अगर अपने मूल वजन का ये खो देता है तो उनको यूज में नहीं लाया, लाया जाना चाहिए, ठीक है। और जो मैक्सिमम परमिसिबल लिमिट है रेल वियर की वो कितना है, फाइव परसेंट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि आमतौर पर भारतीय रेलवे में उपयोग की जाने वाली गिट्टी सामग्री में शामिल होते हैं। तो आपने देखा होगा कि रेलवे ट्रैक पर क्या होता है, काफ़ी सारी गिट्टियाँ उस पर बिछी होती हैं। एक्चुअली ये बिछी क्यों होती हैं और यहाँ भी पूछा है एक्चुअली गिट्टी सामग्री में कौन कौन इसमें शामिल हैं। तो टूटे हुए पत्थर, बजरी, मरूम या फिर उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये सभी यूज में होते हैं, ठीक है। टूटे हुए पत्थर, बजरी, मरूम, इन सब का यूज होता है। आ, ये गिट्टी के फॉर्म में होते हैं, ठीक है, जो आपने देखा होगा गिट्टी के रूप में होते हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें तो गिट्टी के लिए निम्नलिखित सामग्रियों का उपयोग रेलवे ट्रैक पर किया जा सकता है। जो टूटे हुए पत्थर होते हैं, बजरी होती है, सिंडर्स या राख आपने देखा होगा, रेत, कंकड़, मरूम, ईंट की गिट्टी, ठीक है, इन सब का यूज़ होता है। और ये यूज़ होता क्यों है एक्चुअली, तो आपको भी, आपको ये पता ही होगा। तो इसके दो तीन रीज़न हैं। जैसे कि पहला रीज़न तो ये है कि जो रेल की पटरियाँ हैं उनमें घास फूस ना उगाएँ, ठीक है, इसके लिए, और बरसात में पानी इसके ऊपर इकट्ठा ना हो जिससे गड्ढे बन सकते हैं। और जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि क्यों बिछाया जाता है कि जब इतना भारी ट्रेन इसके ऊपर से गुजरता है तो जो रेल की पटरियाँ हैं इनमें कंपन होता है, ठीक है। आप सोच सकते हो कि इतनी जब भारी ट्रेन गुजरेगी तो इसकी पटरियाँ उनमें कंपन होता है, तो इसकी जो स्टेबिलिटी है वो बनी रहे, ठीक है, इसमें घर्षण ना हो, स्टेबिलिटी बनी रहे, उसकी वजह से यहाँ पे गिट्टियाँ इन, इनके ऊपर बिछाया जाता है, राइट। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन भारत का पहला रेलवे समुद्री पुल है? तो निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला रेलवे समुद्री पुल इस बार पूछ रहा है? तो Chenab rail bridge, Jubilee rail bridge, Pamban bridge या फिर बोगीबिल ब्रिज। तो बोगीबिल ब्रिज तो आपका सबसे लंबा रेलवे ब्रिज हो चुका है, बट यहाँ पे जो पंबन ब्रिज है वो भारत का सबसे पहला रेलवे समुद्री पुल है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो आपका पंबन ब्रिज है वो कुछ इस तरीके का है, फोटो में ही देख सकते हैं, जा तो सकते नहीं है, यहाँ पे जो पंबन ब्रिज है अगर उसकी बात करें तो एक रेलवे पुल है जो मुख्य भूमि भारत में मंडपम शहर को पंबन द्वीप पर रामेश्वरम से जोड़ता है। 24 फरवरी 1914 को इसको खोला गया है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। 1914 को 1914 में 24 फरवरी को खोला गया। यह भारत का पहला समुद्री पुल था और 2010 में बांद्रा वारली सी लिंक के खुलने तक भारत का सबसे पहला समुद्री पुल था। तो ये आपका रहा पंबन ब्रिज। इसी पे अगर मैं बात करूँ तो इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि चेन्नई जो एक्सप्रेस थी इसी पे फिल्माई गई थी, ठीक है, तो चेन्नई एक्सप्रेस थी वो इसी पे फिल्माई गई थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि रेल बजट 2021-22 में प्रस्तावित पूर्वी पश्चिमी गलियारा का स्थान क्या है, ठीक है। तो क्या था यहाँ पे जो 2021-22 में प्रस्तावित था आपका पूर्वी पश्चिमी गलियारा, तो यहाँ पे हम लोग एक्चुअली जितने भी प्रस्तावित थे उनको देख लेते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली जो पूर्वी पश्चिमी गलियारा था वो आपका भुसावल से दानकुनी तक था, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। अगर हम बात करें पूर्वी पश्चिमी, ठीक है, ईस्ट ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर की, तो यहाँ पे आपका ये आपका जो पूर्वी पश्चिमी गलियारा था भुसावल से दानकुनी तक था। टोटल जो लेंथ थी इसकी वो 1738 किलोमीटर ये प्रस्तावित है, राइट। और वहीं अगर हम बात करें जो ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर है आपका कॉरिडोर, या ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया लिया गया डाटा है, वहीं से मैंने ये फोटो उठाया है। तो ईस्ट कॉरिडोर जो यहाँ पे है, ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर जिसको पूर्व तटीय कॉरिडोर बोलते हैं, इसकी जो टोटल रूट लेंथ है वो 1080 किलोमीटर है और ये आपका खड़गपुर से विजयवाड़ा चलती है, ठीक है, खड़गपुर से विजयवाड़ा। तो यहाँ पे आपका जो ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर है, ठीक है, ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आप इसको जरूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और इसका जो लेंथ है वो कितना है, 1080 किलोमीटर, तो ये आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। ईस्ट कोस्ट कॉरिडोर खड़गपुर से विजयवाड़ा, ये सब 2021-22 में प्रस्तावित थी। और वहीं अगर हम बात करें कि जो आपका क्वेश्चन पूछा था ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर, वो आपका भुसावल से दानकुनी तक, ठीक है, प्रस्तावित है। और इसकी जो टोटल लेंथ है मैंने बताया आपको सात सौ अड़तीस, सॉरी सत्रह सौ अड़तीस किलोमीटर, राइट। और यहाँ पे जो आपका तीसरा है उत्तर दक्षिण गलियारा, गलियारा, ठीक है, इसका जो रूट लेंथ है वो कितना है, तो ये आपका 890 किलोमीटर, ठीक है, 890 किलोमीटर, ये आपको याद रखना है। ये इटारसी से विजयवाड़ा, ठीक है, इटारसी से विजयवाड़ा तक। तो यहाँ पे ये आपका इटारसी से जो विजयवाड़ा है वो आपका नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है, ठीक है, नॉर्थ साउथ कॉरिडोर। और इसकी जो टोटल रूट लेंथ है वो 890 किलोमीटर। ये इंपॉर्टेंट डाटा है, इसको आप ज़रूर एक बार नोट करके लिख लीजिए, राइट, जहाँ भी आपको दिखे। तो चलिए फिर बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित ट्रेनों में से अनारक्षित यात्रा के लिए कौन सी ट्रेन प्रस्तावित है। तो देखिए अनारक्षित दैट मीन्स अनरिजर्व्ड, कोई भी बोगी इसमें स्लीपर नहीं होगी, एसी कोच नहीं होगी। तो ये शायद क्वेश्चन मैंने पहले भी प्रीवियस ईयर में करा रखा है। तो ये आपकी जो ट्रेन है वो कौन सी है, तो अंत्योदय एक्सप्रेस, सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। अंत्योदय जो एक्सप्रेस है वो पूरी तरीके से अनरिजर्व्ड है। ये एक सुपर फास्ट ट्रेन है। सबसे इसकी खासियत यही है कि एक तो अनरिजर्व्ड है, पैसेंजर्स के लिए है और सुपर फास्ट भी है।
तो ये अगर हम बात करें तो ये रेल बजट 2016 में रेल, रेलवे ने आम लोगों के लिए एक अंत्योदय एक्सप्रेस लंबी दूरी की सुपरफास्ट ट्रेन शुरू करने का प्रस्ताव किया, जो घने यातायात मार्गों पर चलती है। उस समय पे जो तत्कालीन रेल मंत्री सुरेश प्रभु थे, इन्होंने इसका प्रस्ताव रखा था। तो अंत्योदय एक्सप्रेस जैसी और भी ट्रेनें होनी चाहिए आई थिंक, ताकि जो ट्रेनों में भीड़ ना हो, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे पैसेंजर्स होते हैं जो जनरल बोगी में सफ़र करते हैं और बहुत ज़्यादा उसमें भीड़ हो जाता है काफ़ी सारी ट्रेनों में। जनरल बोगीज़ में आप देखोगे, आज उसी का परिणाम रहा कि काफ़ी सारे यात्रियों को रेल हादसा में अपना जान गंवाना पड़ा, ठीक है, जो आपका उड़ीसा में हुआ है कोरामंडल एक्सप्रेस में। तो ऐसे आई थिंक एक्सप्रेस बनाने चाहिए जो अनरिजर्व भी हों और केवल वो जनरल बोगीज उसमें हो जिसमें आम आदमी भी सफ़र कर सके अच्छे से, राइट। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, किस वर्ष में दुरंतो ट्रेन सेवा शुरू हुई थी? तो 2021 को आप याद करिए, काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऐसे पूछे गए जिनमें केवल ऐसे ही पूछ दिया था कि बनारस से इलाहाबाद को कब जोड़ा गया या फिर ये ट्रेन कब शुरू हुई। तो यहाँ पे भी दुरंतो ट्रेन सेवा कब शुरू हुई थी? 2006, 2007, 2008 या 2009। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट है, 2009 में इसको शुरू की गई। अब कुछ तो खास वजह होगी इसके पूछने की। तो यहाँ पे दुरंतो एक्सप्रेस जो भारतीय रेलवे द्वारा चलाई जाने वाली लंबी दूरी की कम स्थानों पर रुकने वाली ट्रेनों की एक श्रेणी है, ठीक है। तो काफ़ी कम जगह पे ये रुकती है और लंबी दूरी तय करती है। इस ट्रेनों में मूल और गंतव्य के बीच कोई टिकट स्टॉप नहीं है। बंगाली भाषा में दुरंतो का अर्थ आराम, आरामहीन है, ठीक है। इसी वजह से आई थिंक ये कम जगह पे रुकती है। जब आरामहीन नाम ही है तो काफ़ी कम जगह पे रुकेगी। पहली जो दुरंतो ट्रेन थी 2009 में नई दिल्ली सियालदह के बीच चली थी, ये आपको याद रखना है। नई दिल्ली सियालदह के बीच दुरंतो एक्सप्रेस पहली 2009 में चली थी। और 130 किमी प्रति घंटा सोचिए, जैसे शताब्दी एक्सप्रेस है वैसे ही आपका ये भी है, 130 किमी प्रति घंटा की इसकी अधिकतम गति है, हालांकि इतने तेज़ चलती नहीं है। और अगर हम बात करें तो दुरंतो ट्रेनें भारत की सबसे तेज़ ट्रेनों में से एक है। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं, 2009 में शुरू हुई थी, ठीक है। आरामहीन इसका मतलब है बंगाली भाषा में, और ये सबसे लंबी दूरी और कम, मतलब काफ़ी लंबी दूरी चलने वाली और कम जगह पे ये रुकती है। दुरंतो एक्सप्रेस 2009 में शुरू की गई थी। अगला जो क्वेश्चन है, डैश रेलवे जोन ने भारत का पहला स्वर्ण राजधानी रैक प्रस्तुत किया है। तो किसने भारत का पहला स्वर्ण राजधानी रैक प्रस्तुत किया है? तो यहाँ पे आपको जोन बताना है कौन से जोन ने शुरू किया। तो ये नई दिल्ली से एक्चुअली शुरू हुई थी, ठीक है। और इसका मकसद था काफ़ी अच्छी सारी सुविधाएं इसमें प्रदान करना। तो पहला स्वर्ण राजधानी जो रैक प्रस्तुत किया था वो पूर्वी रेलवे जोन ने किया था, ठीक है, ईस्टर्न रेलवे जोन ने। और इसका हेडक्वार्टर आपको पता होगा, आप नक्शे का यूज़ करिए, मैं बार बार कहता हूँ, मैंने कराया भी है इस पर रेलवे जोन को याद करने के लिए। जो ईस्टर्न रेलवे जोन है आपका, वो आपका कहाँ पे है? तो आप ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो ईस्ट में आएंगे थोड़ा तो आप यहाँ पे देखोगे कोलकाता, ठीक है। तो हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है? कोलकाता में, ठीक है, कोलकाता में। तो इसी ने शुरू किया इसको, ठीक है। भारत का पहला स्वर्ण राजधानी रैक प्रस्तुत किया है। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, कोलकाता और ढाका के बीच कौन सी एकमात्र ट्रेन चलती है?
तो यहाँ पे कोलकाता और ढाका के बीच के बोल रहा है कि कौन सी एकमात्र ट्रेन चलती है। हालांकि ढाका जो देखिए आपका बांग्लादेश में है, तो भारत से बांग्लादेश के बीच एक बंधन एक्सप्रेस है वो भी चलती है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप नोट करके रखिए। कोलकाता और ढाका के बीच जो एकमात्र ट्रेन चलती है उसका नाम है मैत्री एक्सप्रेस, ठीक है, मैत्री एक्सप्रेस। यहाँ पे अगर हम बात करें मैत्री एक्सप्रेस का नाम का अर्थ मैत्री एक्सप्रेस है, जो भारत और बांग्लादेश के बीच विदेशी संबंधों के लिए ट्रेन सेवा को महत्व को दर्शाता है। मैत्री एक्सप्रेस बांग्लादेश में ढाका को भारत में कोलकाता से जोड़ता है, तो कोलकाता से लेकर के ढाका तक ये चलता है। ट्रेन ने देखिए 14 अप्रैल 2008 को अपनी पहली सेवा शुरू की, ये आपको याद रखना है, फोर्टीन ऑफ अप्रैल 2008, ठीक है, ये आपको याद रखना है बिल्कुल। 2008 में ये शुरू हुआ था और ये पूरी तरह से एयर कंडीशन ट्रेन है। और अगर हम बात करें तो देखिए एक और ट्रेन है जो बांग्लादेश को भारत से जोड़ती है, उसका नाम है बंधन एक्सप्रेस, ठीक है, बंधन एक्सप्रेस। ये कहाँ से कहाँ तक चलती है? तो ये आपका कोलकाता से ही चलती है इंडिया के, और ये आपका जाती है बांग्लादेश के एक खुलना करके शहर है, ठीक है, खुलना करके, खुलना करके शहर है, वहाँ तक जाती है। तो कोलकाता से खुलना तक को ये जोड़ती है, जो कि बांग्लादेश में है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि कौन सी ट्रेन दक्षिण मध्य रेलवे एससीआर में ट्रेन कैप्टन वाली पहली ट्रेन बन गई है। तो कौन सी ट्रेन ऐसी है जो साउथ सेंट्रल रेलवे की बात कर रहा है, ठीक है। अगेन आप हेडक्वार्टर इसका याद करिए कहाँ पे है, तो ये आपका सिकंदराबाद में है, ठीक है, सिकंदराबाद में। तो ये आपका सिकंदराबाद में है इसका हेडक्वार्टर साउथ सेंट्रल रेलवे का। आप तुरंत नक्शे में आया करिए, साउथ में आइए और सेंटर से होते हुए थोड़ा और सेंटर में जाइए, मतलब एकदम साउथ में आएंगे तो चेन्नई में इसका हेडक्वार्टर है साउदर्न रेलवे का, और साउथ सेंट्रल का इसके और सेंटर में आएंगे तो सिकंदराबाद आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका हेडक्वार्टर है। और अगर हम बात करें तो पूछ रहा है कि आ, कौन सी ट्रेन है जो ट्रेन कैप्टन रखने वाली पहली ट्रेन बन गई है, तो वैनगंगा या फिर तुंगभद्रा एक्सप्रेस या फिर वेंकटाद्री एक्सप्रेस या फिर सेवन हिल्स एक्सप्रेस। सो जो थर्ड ऑप्शन आपका है वेंकटाद्री एक्सप्रेस, ये आपकी पहली ट्रेन है जो ट्रेन कैप्टन रखने वाली है, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे तो काचीगुड़ा से चित्तूर की ओर, ठीक है, तो काचीगुड़ा से चित्तूर की ओर चलने वाली वेंकटाद्री एक्सप्रेस दक्षिण मध्य रेलवे में ट्रेन कैप्टन रखने वाली पहली ट्रेन बन गई है। तो एक तो एक ये आपको याद रखना है कि कौन सा रेलवे जोन है, तो दक्षिण मध्य मतलब साउथ सेंट्रल रेलवे ने इसको रखा है, और वेंकटाद्री एक्सप्रेस वो ट्रेन है जो ट्रेन कैप्टन रखने वाली पहली ट्रेन बनी है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो जोन के छः मंडलों में से प्रत्येक में से कम से कम एक ट्रेन में एक कैप्टन की अवधारणा होगी, और एक ट्रेन कैप्टन कौन होगा, वह व्यक्ति होगा जो ट्रेन का प्रभारी होगा। इस ट्रेन में जो यात्रा टिकट परीक्षक टीटीई होते हैं उन्हीं में से जो सबसे वरिष्ठ होगा उसी को यह कप्तानी सौंपी जाएगी, राइट। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रेल मदद ऐप द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी सुविधाएं प्रदान की जाती है? तो रेल मदद द्वारा कौन सी सुविधाएं इसमें से प्रदान की जाती हैं? ये देखिए पीयूष गोयल जी द्वारा शुरू किया गया रेल मदद ऐप था, ठीक है। अब इसमें अगर हम बात करें, ये क्वेश्चन पहले भी शायद हो चुका है, और यहाँ पे सुरक्षा, चाइल्ड हेल्पलाइन, प्रत्यक्ष कॉलिंग या सभी सही हैं। तो ये जो तीनों सुविधाएं हैं, सुरक्षा या फिर चाइल्ड हेल्पलाइन या फिर प्रत्यक्ष कॉलिंग आप कर सकते हो इसमें, ये सारी की सारी सुविधाएं रेल मदद ऐप में हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें रेल मदद ऐप की, तो रेल मदद एप्लीकेशन को रेलवे यात्रियों को उमंग ऐप, इसको भी आपको याद रखना है, उमंग ऐप के माध्यम से शिकायत दर्ज कराने या सुझाव देने और शिकायतों की लाइव स्थिति को ट्रैक करने की सुविधा के लिए विकसित किया गया है।
इस पोर्टल का उद्देश्य रेलवे यात्रियों को अनुभव को शिकायतों के त्वरित और संतोषजनक समाधान के साथ बढ़ाना है। इसके कार्य के जो घंटे हैं सोमवार से शनिवार तक आप नौ बजे से छः बजे तक इसमें कॉल कर सकते हो। इसका जो पता है चाणक्यपुरी नई दिल्ली में है, ठीक है। तो ये आपके कुछ क्वेश्चंस रहे जो practice set 4 के रहे। ऐसे ही प्रैक्टिस सेट अभी कंटिन्यू रहेंगे, लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि कुछ अदर भी जो सब्जेक्ट हैं, ठीक है, अ, उनके भी यहाँ पे लाए जाएँ जो प्रैक्टिस सेट हैं। तो चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, tata and bye bye.